नमस्कार मित्रों, फॉर यू क्लासेज में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपके सामने अलग अलग टाइप के स्क्रीन पर क्वेश्चन दिख रहे हैं और दोस्तों यहाँ पर स्पष्ट रूप से आपको बताने वाला हूँ ये क्वेश्चन सॉल्व करने की बहुत ही शानदार ट्रिक से कि आप इनको बिल्कुल एक सेकंड के अंदर इन सवालों को आप सॉल्व कर पाओगे। तो दोस्तों बिना वक्त में शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखो अपने सामने है कि रूट के अंदर सिक्स प्लस, यहाँ पर अपने सामने root six plus root six plus इस टाइप के चलते जा रहे हैं। तो इसका जवाब अपन को आंसर कैसे करना है, तो दोस्तों अपने सामने यहाँ पर देख लो, यहाँ पर फिक्स चीज है सिक्स सिक्स सिक्स, ठीक है, और प्लस लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीज़ों को ध्यान रखना है, रूट सिक्स और प्लस रूट सिक्स, मतलब यहाँ पर सेम चीज़ें आ रही है और प्लस आ रहा है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए देखो यहाँ पर मैं जैसे सिक्स लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने छः लिख दिया। अब क्या करना है मेरे को, यहाँ पर सिक्स के दो ऐसे पार्ट करने हैं, दो ऐसे गुणनखंड करने हैं जिनका गैप एक हो। तो अपन को पता है कि दो और तीन, इन दोनों का गैप है वो हमेशा एक आता है। तो इसका मतलब यहाँ पर अपने पास में दो और तीन गुणनखंड हो गए। अब इसके अंदर जैसे ही प्लस लगा हो ना, तो अपन को ध्यान रखना है कि जो बड़े वाला है वो अपना उत्तर है। तो यहाँ पर दोनों में बड़ा हुआ कौन सा है, तीन, तो इसका मतलब अपना जवाब हो गया तीन। तो अब डायरेक्ट आपके मन में आना चाहिए कि सिक्स, इसके टू और थ्री, इसका मतलब थ्री प्लस आते ही। और अगर यहाँ पर माइनस होता तो यहाँ पर जवाब होता अपना टू, ठीक है गाइज। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है अपने पास में, यहाँ पर देखो माइनस वाला आ गया सवाल, तो इसके अंदर कौन सा जवाब होगा, टू होगा, ठीक है। इसी टाइप के बाद ट्वेल्व की बारह की बात करें तो बारह में भी इसके दो गुणनखंड करने हैं, ठीक है, जैसे तो और उनका गैप कितना होना चाहिए, एक। तो अपन को पता है कि इसके दो गुणनखंड कौन कौन से होंगे, फोर और थ्री, ये दोनों होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर प्लस है, इसका मतलब जवाब क्या होगा, फोर, तो ये भी अपना आंसर हो गया। तो इस टाइप में अपन को सारे सवाल करते जाने हैं। अब जैसे बीस है तो बीस के दो गुणनखंड करने हैं तो चार और पाँच, ठीक है। तो इसमें बड़ा कौन सा है, क्योंकि प्लस है तो बड़ा वाला देखना है, तो वो बड़ा कौन सा है, फाइव, तो अपना जवाब जाता है पाँच को। इसी टाइप में दोस्तों अगला आता है तीस, तो तीस के ऐसे दो गुणनखंड करने हैं जिनका गैप एक आए, तो अपन को ऐसे गुणनखंड निकालने हैं, तो कौन से होंगे, आप यहाँ पर सोचिए, यहाँ पर अपन देखेंगे तो कौन से होंगे, फाइव और सिक्स, और यहाँ पर देखो माइनस है, इसका मतलब अपना जवाब क्या आएगा, फाइव, यानी छोटे वाला। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये कितने आसानी से अपने ये सवाल सॉल्व किए। इसी टाइप के अलग अलग क्वेश्चन आएंगे। अब देखो उसके बाद में अपन देखते हैं यहाँ पर three plus three plus three plus three, तो दोस्तों यहाँ पर तो वो तो सारे थे, जैसे इससे पहले अपन ने जो भी देखे थे उन सब के गुणनखंड निकल रहे थे, लेकिन इसके अब गुणनखंड नहीं हो रहे तीन के, देख सकते हो यहाँ पर। तो अब कैसे करना है, तो दोस्तों इसके लिए आपको बता दूं कि आपको इस चीज़ का मेन ध्यान रखना है। देखो यहाँ पर जैसे थ्री का नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर देखना है चिन्ह कौन सा है। जैसे यहाँ पर प्लस है तो प्लस मतलब थ्री से जस्ट बड़ा जिसके गुणखंड हो, तो जिसके गुणखंड हो और उनके बीच में गैप किसका हो, कितने को, एक का गैप हो। जैसे इससे जैसे बड़ा है चार, लेकिन चार के गुणखंड होंगे दो और दो, इसके अलावा कोई होगा नहीं और उसके बीच में एक का गैप आ नहीं सकता। उसके बाद में ले पाँच, तो पाँच के भी नहीं होंगे। उसके बाद में आती है छः की, तो छः में आएंगे दो और तीन। तो इसका मतलब जो जवाब होगा अपना, जो आंसर होगा वो दो और तीन के बीच आएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। इसमें एग्जैक्ट अपन नहीं निकालेंगे, अपन को पता चल जाएगा भाई दो और तीन के बीच में इसका जवाब होगा। अब बात करें इसके लिए तीन के लिए, तो तीन के लिए बाद में अपने देखेंगे, तीन के लिए मैंने उसमें ऊपर वाले में क्या बताया था, तीन के बाद में प्लस है तो तीन से बड़ी संख्या देखनी है जिसके गुणखंड हो। लेकिन यहाँ पर क्या आया रहा है, माइनस आ रखा है, देख सकते हो आप। तो अपन को क्या करना है, तीन से छोटी संख्या जिसके गुणखंड हो, और तो तीन से जैसे होती है दो, तो दो के अपन को पता है कि गुणखंड कौन कौन से हो सकते हैं। आप देखो यहाँ पर दो के अपन गुणखंड देख लेते हैं। जैसे दो है तो दो के लिए गुणखंड के लिए आप आपको क्या करना है, दो के गुणखंड एक एक होगा और एक होगा दो, आप यहाँ पर देख सकते हो। अब इन दोनों को गैप, इन दोनों का गैप ही एक आ रहा है, इसका मतलब ये तो अपने सही है। अब उत्तर इन दोनों के बीच में आएगा, एक और दो के बीच में इसका जवाब हो गया। अब इसके बाद में दोस्तों पाँच की बात करें कि ये जैसे root five plus root five plus root five plus root five इस टाइप से चलता जा रहा है, तो इसका कैसे होगा, तो अपन को इसके लिए भी देखो यहाँ पर मैंने स्पष्ट रूप से आपको पहले बता दिया है कि आपको क्या देखना है, इसके गुणखंड तो नहीं हो रहे हैं तो प्लस आ रखा है तो इससे जस्ट बड़ी संख्या देखनी है। इससे बड़ी संख्या क्या है, छः, पाँच बड़ा छः, छः के हो रहे हैं ना दो और तीन, तो इसका मतलब दो और तीन के बीच इसका भी जवाब होगा। जैसे आप बात करें ग्यारह, ठीक है ना, तो यहाँ पर क्या आ रहा है ग्यारह, तो ग्यारह कभी नहीं हो पा रहे, लेकिन अपन को क्या करना है, यहाँ पर चेक करना है कि ग्यारह के बाद में चिन्ह कौन सा है, तो यहाँ पर चिन्ह किसका है, माइनस का। तो अपन को यहाँ पर डायरेक्ट रूप से ध्यान रखना है कि भाई इससे छोटी संख्या देखनी है, माइनस आते ही ग्यारह से छोटी, तो ग्यारह से छोटी कौन सी आ रही है, दस। अब दस के दो ऐसे टुकड़े देखने हैं जो क्या हो रहे हैं, जिनके अंदर गैप हो, लेकिन यहाँ पर तो गैप नहीं आ रहा है। तो इसके बाद में अपन देखते हैं नौ, अब नौ के अंदर भी कोई गैप, तो अपन को पता है कि नौ के अंदर भी ऐसा कोई गैप नहीं हो सकता। उसके बाद में आता है आठ, ठीक है, और आठ के अंदर भी देख लेते हैं अपन जैसे कोई गैप आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर अपन देख लेंगे कि भाई आठ के अंदर गैप आ रहा है या नहीं आ रहा है। आठ में भी नहीं हो रहा है। इसके बाद में अपन देखेंगे सात में, लेकिन सात में भी नहीं होगा। अब आएगा सिक्स, तो अपन को पता है सिक्स के अंदर टू पार्ट होंगे, टू और थ्री। तो यहाँ पर भी अपन इस, इसका मतलब अपन यहाँ पर लिख देंगे स्पष्ट रूप से टू और थ्री, तो अपन को यहाँ पर इसका टू और थ्री के बीच में जवाब मिल जाएगा। अब बात करें इलेवन के अंदर, तो इलेवन प्लस, देखो इसका ये अगला क्वेश्चन देख सकते हो आप, eleven plus root eleven plus root eleven. अब अपन को पता है कि प्लस आ रहा है, इसका मतलब इलेवन से जस्ट बड़ा, तो जैसे बारह आ रहा है उसके जस्ट बड़ा ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व के दो पार्ट्स अपन करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ट्वेल्व के दो पार्ट्स हो सकते हैं, एक है थ्री और एक है फोर, तो अपना जवाब होगा थ्री और फोर के बीच में। अब इसके बाद में दोस्तों बात आती है कि यहाँ तक तो ठीक है, अब बात करें वन की, वन के भी फैक्टर नहीं हो सकते, तो अब क्या करना है, तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से इसके बाद में अपन देख लेंगे भाई कि इससे जस्ट बड़ी संख्या क्या है, तो यहाँ पर अपन देखेंगे कि भाई एक, एक से जस्ट बड़ी दो है, ठीक है, दो के फैक्टर एक और दो, भाई खुली बात है यही है। अब, अब इसका मतलब अपना जवाब हो जाएगा एक और दो के बीच में। इसके बाद में बात करें कि अगर इसकी जगह माइनस आ जाए तो क्या होगा, तो दोस्तों अपन को पता है कि भाई एक, एक माइनस रूट एक माइनस एक इस टाइप में चल रहा है, ठीक है, अनंत तक चल रहा है, ठीक है। तो अपन को इसके बाद में क्या लेना है, आप यहाँ पर आपको देख लेना है कि भाई एक से जस्ट छोटी क्या आ जाएगी जीरो, जीरो के अपन फैक्टर कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते, जीरो और एक को गुणा कर दो, ठीक है, तो इसका मतलब फैक्टर हो रहे हैं, तो अपने का अपना उत्तर आ जाएगा जीरो और एक के बीच में। अब दोस्तों यहाँ तक तो ठीक था, अब थोड़ा सा हटके क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ आपके सामने गुणा के लिए। देखो यहाँ पर सब गुणा में दिख, दिख रहा है, इस क्वेश्चन के अंदर आप देख सकते हो कि रूट दो गुणा रूट दो गुणा रूट दो और इस टाइप में अनंत तक चल रहे हैं, तो आपको बस इसमें कुछ नहीं करना है, जो रूट के अंदर है वही आपका उत्तर होगा, तो दो हो जाएगा आपको उत्तर, बस इसमें बाकी कोई दिमाग ही नहीं लगाना है। सेम संख्या है, रूट के अंदर आ रहे हैं गुणा के अंदर, तो आपको सीधा यही लगाना है। अब बात करें कि भाई ऐसा ना हो कि इस टाइप में आ जाए तो क्या होगा, मतलब कि ये लिमिटेड आ जाए, अनंत तक नहीं चल रहे, तो इसका सॉल्यूशन आपको कैसे करना है। तो दोस्तों यहाँ पर पहले तो आपको इसके सॉल्यूशन के लिए यहाँ पर आपको लिख देना है दो, भाई रूट के अंदर दो है तो आपको सिर्फ दो लिख देना है। इसके बाद में आपको क्या करना है, ये कितने रूट है, फोर टाइम रूट है, तो इसका मतलब दो को गुणा कर दो दो से चार बार, अपन यहाँ पर करते जा रहे हैं गुणा दो और गुणा दो, कितने हो गए, चार दूनी दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, तो इसका मतलब सोलह और ऊपर एक काम करके लिख दो पंद्रह, पंद्रह बाई सोलह, तो दो की घात पंद्रह बाई सोलह, ये अपना उत्तर हो चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन थे सारी क्वेरीज आपकी क्लियर हो चुकी है और यहाँ पर आप स्पष्ट रूप से ये सारे क्वेश्चन आप एक सेकंड के अंदर सबके जवाब निकाल सकते हो। तो दोस्तों ऐसी और ट्रिक के लिए हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे ही लाल कलर का बटन दिख जाएगा, उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ सबसे ज़्यादा शेयर करें, जिससे उनको भी ये जानकारी अच्छे से समझ में आ जाए। दोस्तों और भी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और हाँ दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में मेरे Telegram चैनल का भी लिंक है, वहाँ पर भी आप ज्वाइन हो सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।